दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति के अंदर एक शब्द चला पिछले एक दशक में और वो शब्द है मार्गदर्शक, मार्गदर्शक मंडल। मार्गदर्शक का अगर आप उसको विवेचना करें या उसका विस्तृत देखें तो उसका मायने होता है, मार्गदर्शक का मतलब होता है राह दिखाने वाला, यानी कि राह दिखाने वालों का समूह। और ये शब्द शुरू हुआ जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने देश के और 2014 में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के कई सीनियर नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया। वो नाम लाल कृष्ण आडवाणी का हुआ, वो नाम मुरली मनोहर जोशी का हुआ, यानी कि बड़े नेता जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता थे उनको मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया गया। हालांकि कहने के लिए कोई पोस्ट नहीं है, लेकिन इसकी चर्चा बहुत होती है। और मैं आपसे चर्चा आज इसलिए कर रहा हूं, आज से लगभग पंद्रह दिन पहले भारत सरकार के पूर्व मंत्री चौधरी वीरेंद्र सिंह बांगर चौधरी, भारतीय जनता पार्टी ने उनको भारत सरकार का पूर्व वजीर बना दिया था। भारत सरकार ने उनको कैबिनेट मंत्री बना दिया था जब मोदी पार्ट वन की सरकार बनी थी 2014 में। ये जो उनको यश मिला ये बीजेपी में जाकर मिला। हालांकि चौधरी वीरेंद्र सिंह कांग्रेस के बड़े नेता रहे हैं, ट्रेजेडी किंग के नाम से मशहूर हैं, बांगर के एरिए पे उनके पकड़ है तो इसलिए उनको बांगर चौधरी का नाम भी कहा जाता है। और बांगर चौधरी तो ज़्यादातर मैं आपके साथ शेयर किया करता हूं। उन चौधरी वीरेंद्र सिंह के लिए कांग्रेस का एक पत्रकार सम्मेलन था, प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं चौधरी उदयभान, उन्होंने कहा चौधरी वीरेंद्र सिंह के लिए कि इनका बहुत बड़ा अनुभव है, 40-50 साल का कांग्रेस का है और 10 साल का भारतीय जनता पार्टी का है, और कहा कि ये मार्गदर्शन करेंगे। तंज कसा साथ साथ भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने, और भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि मार्गदर्शक हो गए हैं अब ये। और जवाब में जो तंज कसा चौधरी वीरेंद्र सिंह ने, बांगर चौधरी ने, उन्होंने कहा कि मार्गदर्शक नहीं, एक्टिव पॉलिटिशियन, एक्टिव पॉलिटिक्स में हूं मैं अभी। आप इस वाक्य को एक बार देखिए, फिर बताता हूं मैं आपको आगे की बात।
मार्गदर्शन हमेशा बहुत बहुत ही बेहतर उनका रहा है, तो वो भी अपने कुछ विचार रखेंगे, उसके बाद हुड्डा साहब और फिर उसके बाद आपसे सवाल लेंगे।
मार्गदर्शक बन चुके हैं और ये बनने वाले हैं कि मैं मार्गदर्शक के रूप में बता रहा हूं, एक्टिव पॉलिटिक्स में।
तो इस बात पर यानी कि जब उनको भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान ने बांगर चौधरी को मार्गदर्शक कहा, तो बांगर चौधरी ने तुरंत कहा कि मार्गदर्शक नहीं, मैं एक्टिव पॉलिटिशियन हूं। लेकिन अब चौधरी वीरेंद्र सिंह बांगर चौधरी अब खुद मार्गदर्शक मंडल में जाने के लिए तैयार हो गए हैं और उन्होंने ऐलान भी कर दिया है। अब आप पूछेंगे वो कैसे मार्गदर्शक कैसे बनने जा रहे हैं वो? तो जवाब यह है दोस्तों कि चौधरी birender singh ने ऐलान कर दिया है कि अब वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। चुनाव लड़ेगा उनका बेटा चौधरी ब्रजेंद्र सिंह, जो उनके नौकरशाह अधिकारी रहे हैं, पूर्व सेवानिवृत्त नौकरशाह, जिन्होंने वीआरएस लेकर के राजनीति में कदम रखा, जो हिसार के सांसद रहे भारतीय जनता पार्टी के, 2019 में चुनाव जीते और 2024 के चुनाव से पहले उन्होंने अपने पिताश्री से पहले ही भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर कांग्रेस की सदस्यता ले ली। टिकट नहीं मिला था हिसार में लोकसभा को उनको, दावेदारी पूरी थी। सोनीपत से दावेदारी भी की थी चौधरी birender singh ने अपने बेटे के लिए और हिसार से भी की थी, लेकिन टिकट कहीं नहीं मिला था। और अब विधानसभा चुनाव की तैयारी है। विधानसभा चुनाव के अंदर चौधरी birender singh चाहते हैं कि अपने बेटे को वो एडजस्ट कर लें। आपको मैं दो घटनाएं आप कह दूं या दो वाकये बताता हूं। एक तो वो कि जब उनके बेटे यानी कि ब्रजेंद्र सिंह का टिकट लोकसभा का कटा था तो चौधरी birender singh ने कहा था कि अगर सांसद नहीं तो बेटा और बड़ा बनेगा। और उन्होंने इसके साथ में एक उदाहरण के तौर पर एक बात जोड़ी थी। वो बात यह थी कि चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिता चौधरी रणबीर सिंह, आपको बताते चलें जो राजनीति के बारे में इंटरेस्ट रखते हैं उनको तो पता है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा और चौधरी birender singh यानी कि बांगर चौधरी ममेरे फुफेरे भाई हैं। लेकिन जो नहीं जानते उनको बता दें कि इनका नज़दीक का रिश्ता है। इस लिहाज से नज़दीक का रिश्ता चौधरी रणबीर सिंह के साथ भी chaudhary birender singh का था। तो चौधरी birender singh ने पिछले दिनों, जब मैं आपको बता रहा हूं कि जो टिकट कटा उनके बेटे का ब्रजेंद्र सिंह का लोकसभा का, तो उन्होंने कहा था चौधरी birender singh ने कि यहां पर एक उक्ति सार्थक हो सकती है। जिस प्रकार मैंने आपको बता रहा हूं कि चौधरी रणबीर सिंह हुड्डा haryana के मुख्यमंत्री नहीं बन पाए थे, उसी प्रकार से haryana के मुख्यमंत्री बनते बनते रह गए थे चौधरी birender singh डूमर खां बांगर चौधरी। और रणबीर सिंह हुड्डा ने कभी कहा होगा कि मैं नहीं बना तो मेरा बेटा बनेगा, तो अब चौधरी birender singh ने कह दिया था कि रणबीर सिंह हुड्डा की जो उक्ति थी वो यहाँ भी चरितार्थ हो सकती है, यानी कि मैं नहीं बन पाया हूं तो मेरा बेटा ब्रजेंद्र सिंह बन पाए, बन जाएगा। खैर, अब विधानसभा चुनाव नज़दीक है और विधानसभा चुनाव के लिए चौधरी वीरेंद्र सिंह ने कह दिया है, चौधरी वीरेंद्र सिंह कह रहे हैं कि अब उनका बेटा ब्रजेंद्र सिंह उचाना से विधानसभा का चुनाव लड़ेगा। उचाना से पांच बार विधायक रहे हैं चौधरी वीरेंद्र सिंह बांगर चौधरी खुद, और एक बार विधायक रही है उनकी धर्मपत्नी प्रेमलता। और अब उस उचाना सीट पर दावेदारी कर दी है अपने बेटे के लिए चौधरी वीरेंद्र सिंह ने, और बेटे को पॉलिटिक्स में सेटल करने के लिए, कांग्रेस की राजनीति में सेटल करने के लिए बांगर चौधरी ने खुद को मार्गदर्शक मंडल में भी डाल लिया है, राजनीतिक रूप से संन्यास ले लिया है, राजनीति को टाटा बाय बाय कह दिया है। और राजनीति से अगर संन्यास ले लिया तो फिर बड़ा सिंपल है कि वो मार्गदर्शक हो जाएंगे, मार्गदर्शन करेंगे वो अपने बेटे का भी और कांग्रेस के उन नेताओं का भी जो सत्ता में आने की तैयारी कर रहे हैं। तो जो मैं आपको बता रहा था कि मार्गदर्शक कहने पर चौधरी वीरेंद्र सिंह ने त्वरित टिप्पणी की थी, तुरंत एकदम से टोक दिया था भूपेंद्र सिंह हुड्डा और चौधरी उदयभान को कह दिया था कि मार्गदर्शक नहीं, एक्टिव पॉलिटिशियन, एक्टिव हूं बिल्कुल। और अब वो कह रहे हैं कि भैया मैं तो मार्गदर्शक बनने के लिए तैयार हूं, इसलिए राजनीति से संन्यास ले लेता हूं, चुनावी राजनीति से। भाई चुनाव नहीं लड़ूंगा तो फिर उसका मतलब उनका वो मार्गदर्शक मंडल में आ गए। यानी कि बेटे को एडजस्ट करने के लिए, ब्रजेंद्र सिंह को राजनीति में एडजस्ट करने के लिए, उचाना से चुनाव लड़ाने के लिए उन्होंने अपनी राजनीतिक कुर्बानी दे दी। वैसे पहली कुर्बानी नहीं है चौधरी वीरेंद्र सिंह की। 2014 से 19 की सरकार में जब वो मोदी पार्ट वन में मंत्री थे, कैबिनेट मंत्री भारत सरकार के, और कैबिनेट मंत्री उनको बनाया गया था, उनको पहले राज्यसभा का मेंबर बनाया गया था भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ही, और उस समय अपना बलिदान दिया था उन्होंने। ये बलिदानी कह सकते हैं कि उन्होंने कहा कि भैया मुझे मंत्री पद से हटा दो, मुझे मेंबर पार्लियामेंट राज्यसभा मत दो, मेरे बेटे को टिकट दे दो। और भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के चुनाव में उनके बेटे ब्रजेंद्र सिंह को लोकसभा का टिकट दिया था और चौधरी वीरेंद्र सिंह ने अपनी राजनीतिक कुर्बानी दे दी थी। और अब एक बार फिर दूसरी बार अपने बेटे को एडजस्ट करने के लिए चौधरी वीरेंद्र सिंह ने खुद को मार्गदर्शक मंडल में ले जाने का फैसला कर लिया है। चुनावी राजनीति से संन्यास लेने की बात कर रहे हैं और उचाना से उनका बेटा चुनाव लड़ेगा। वैसे उचाना जो है, जींद जिले की जो विधानसभा सीट है उचाना, हॉट सीट हमेशा रही है और ये कर्म स्थली रही है बड़े बड़े नेताओं की। यहां पर चौधरी वीरेंद्र सिंह के सामने चौधरी ओम प्रकाश चौटाला चुनाव लड़ते रहे। यहां पर उनकी धर्मपत्नी प्रेमलता के सामने दुष्यंत चौटाला चुनाव लड़े, उन्होंने प्रेमलता को चुनाव में हराया। और अब अगर बात आ जाती है अब की, अब जो 2024 के चुनाव में, तो मान करके चलें कि ऐसा लगता है कि एक बार फिर से चौधरी ओम प्रकाश चौटाला और बीरेंद्र सिंह डूमरखां का परिवार आमने सामने होगा, क्योंकि दुष्यंत चौटाला भी ताल ठोक रहे हैं और ब्रजेंद्र सिंह के लिए चौधरी बीरेंद्र सिंह ने अपनी राजनीतिक कुर्बानी तक की तैयारी कर ली है।
वैसे आपको क्या लगता है कि चौधरी वीरेंद्र सिंह, जिन्होंने अपने बेटे के लिए कहा है कि वो राजनीतिक यानी कि चुनावी राजनीति से इतर हो जाएंगे, चुनावी राजनीति छोड़ देंगे, चुनावी राजनीति को टाटा बाय बाय कह देंगे, इससे वो अपने बेटे को कितना एडजस्ट कर पाएंगे? उचाना विधानसभा सीट जहां से दुष्यंत चौटाला आजकल विधायक हैं, जिन्होंने कि chaudhary birender singh की धर्मपत्नी प्रेमलता को हराया था 2019 के चुनाव में, तो क्या अब जो आमने सामने की फाइट होगी बृजेंद्र सिंह और दुष्यंत चौटाला में, और या फिर वहां पर क्योंकि अभय सिंह चौटाला भी एक बार ताल ठोक करके आए हैं, वहां कुछ और खेला होगा? और आपको क्या लगता है कि haryana की राजनीति में जो तीन महीने बाद चुनावी राज चुनाव शुरू हो जाएगा, चुनाव आ जाएगा, उस चुनाव के अंदर कांग्रेस और बीजेपी का प्रदर्शन कैसा रहेगा और उनके सामने क्षेत्रीय पार्टियां इनेलो और जननायक जनता पार्टी या आम आदमी पार्टी कैसा प्रदर्शन करेंगी? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।